सारे आनू सत्षिरियकाल स्वागत कर दिया मैं तो होड़ा अपने चैनल मैथविद सुमन प्रित कौरते मैं आँ सुमन प्रित कौर आज दी इस वीडियो दे विच असी करांगे मुगल सामराज देनार लेठीड कुछ इंपोर्टेंट MCQ दा पूरे दा पूरा निचोड हाँ जी मैं बिल्कुल कंप्लीट वीडियो लेकी आईया तो होड़े लेए मुगल सामराज देनार लेठीड एट टॉपिक बहुत इंपोर्टेंट हा जिकर तुसी किसे वी कंपिटिटिव एक्जाम दी तियारी कर रहे हो स्टेट जा सेंटर लेवल दोमा दे लेए बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक हा है जो वी MCQ एक्जाम दे पॉइंट आफ वीव तो इंपोर्टेंट बन सक देया वो सारे में इस वीडियो दे विच लेके आईया ते मैं सारे ही MCQ सिलेक्टिड एंड इंपोर्टेंट लेया जिकर तुसी किसे वी कंपिटिटिव एक्जाम दी तियारी कर रहे हो तो इस वीडियो नो पुल के वी ना शड़ना क्योंकि ए टॉपिक बहुत जादा इंपोर् पूरी क्लास नो टेंप्ट करियो क्योंकि एक्जाम बिच तो आनू बहुत जादा हेल्प मिलन वाली है इस वीडियो तो ता सब तो पहलना ता मैं तो नो ए दसना चौनिया कि एक एक्जाम दे विच हिस्ट्री 14th सेंच्री ओनवर्ड पुछी जान दिया 14th सेंच्री ओनवर्ड दे विच जित्थे सिखतर हम एक इंपोर्टेंट टॉपी का उत्थे मुगल सामराज भी एक इंपोर्टेंट टॉपी का ता ज्यादा टाइम वेस्ट ना कर दे होया सी आज दी ये वीडियो स्टार्ट कर दियां जे करतो हानों वीडियो चंगी लगे ता प्लीज वीडियो नू लाइक कते शेयर जरूर कर देना किस मुगल बाज शादे साशन काल नू मुगलांदा सुनेहरी काल केहा जान्दा है हांजी मुगलांदा सुनेहरी काल केडे मुगल बाज शादे साशन काल नू बोल्ले आ जान्दा ता ये बोल्ले आ जान्दा जी साँ जहां दे Option number A is the right answer Next पार्त ते हमला करन लई बाबर नू किसने सद्दा दिता हांजी बाबर अजेड़ा सबतो पहला तोप खानना इस ते कोल ही आया सी ते एसने बहुत ज़ादा तबाही मचाई होई सी ठीके तपार्त ते हमला करन लई बाबर नू सद्दा दिता सी दौलत खालो दी मैं वाड़ दा राजा सांगा ते आलम खालो दी उप्रोकत सारे ही इस दा राइट आंसर है ठीके Option D is the right answer है उप्रोकत सारे Next परसिद मोर ताक्त केस परसिद इमार्त विच रख्या गया है Option D is the right answer Next पारसी रिती रिवाज केस ने अपनाए Option A is the right answer आकबर ने अपनाए सी पारसी रिती रिवाज Next आकबर ने केड़े पारसी रिती रिवाज अपनाए हांजी आकबर ने पारसी रिवाज जड़े अपनाए सी ते होना दे विचो केड़े अपनाए सी पारसी तिहार नो रेज Option नोबर A is the right answer पार्सी त्युहार नो रोजा जेडे ए अकबर ने रिती रिवाज अपनाई सी Option A is the right answer Next मनसब्दा अर्थ है हाँजी मनसब्दा अर्थ पदवी Option A is the right answer ओंदा पदवी ठीके मनसब्दा अर्थ Next मनसब्दार नो लगांदे रूप वीच केडी तन खा मिल दी सी ते उसनू की के हाजान्दा सी हाँजी मनसब्दार नो जेडी तन खा मिल दी सीगी उसनू की बोल दे सीगे जागीर Option A is the right answer Next आपबर पुर्तगालियां परती बहुत नराज सी क्योंकि ओ बहुत जुलूम करदे सान ओ हाज जात्रियां नो तंग करदे सी ओनाने दखनी रियास्तां दे साशका नाल राजनी तिक समझाते वी कर ले सान ता आपबर तो अनुपता गुरु अमरदास जी दे सामकालीन मुगल बाश्या सी ते एहे मतलव के कटड मुगल बाश्या नहीं सिगे ओस समेदे ओफ्शन नबल डी इजा राइट आंसर इनाने ता सती प्रथा दा विरोधवी किता सी नेक्स्ट है पार्त दे केस साशकनू जीटी रोड बनो अन्दा सेरा दित्ता जान्दा है वेरी इंपोर्टेंट अजी बहुत ही इंपोर्टेंट एमसी के ओगा जेडा की सेंटर लेवल दी पोस्ट दी विच्वी बार-बार रपीट हुन्दा है पार्त दे केस साशकनू जीटी रोड बनो अन्दा सेरा दित्ता गया ता जीटी रोड किन्ना ने बनमाया सीगा 6 सा सूरी ने option D is the right answer next पाणिपत दी पहली लडाई किस विच्व कार लडी गई हाँजी पाणिपत दी पहली लडाई इब्राहिम लोद्धी अते बाबर दे विच्व कार लडी गई सी option C is the right answer इस दे विच्च की होया सी कि इब्राहिम लोदी मारया गया सी ते बाबर जित्त गया सी ते नाल दी नाल लोदी वाइशदा अंत हो चुके या सी ठीक है इब्राहिम लोदी दे मारे जान नाल जदो इब्राहिम लोदी गदी ते बैठा सी ता दौलत खा लोदी इस दे विरोध सीगा उसनों एसी कि मैं क्यों नी गद्धी ते बैठा इसकार कि उसने बाबर नू सद्धा दता सीगा ठीक है? Next है ओ केडा पहला पार्तिस आशुक सी जिसने East India कंपणी नू बपार करंदी आग्या दिती हांजी East India कंपणी तो अनु बताए अंग्रेजा ने स्थापित करनी सी पार्त दिनाल बपार करंदे ले मसाले बन ओनदा कम करदी सी ये कंपणी ते एस कंपणी नू बपार करंदी आग्या किसने दिती सी सब्तो पहला? जाहांगीर ने हाँ जी गेंस्ट इडिया कंपणी नू बपार करंदी आगया जाहांगीर ने दिती जाहांगीर एक कटड मुसलमान सी जिसने जिस दे हुकमा ते लहौर दे विच गुरु अर्जन देव जी दी सहीदी होई सिख तरम दे विच सब्तो पहली खतरनाक सहीदी सी गुरु अर्जन देव जी दी सहीदी दाधनाक बोल सकते हैं जिसनों सी ओफशन A is the right answer है जाहांगीर ठीक है नेक्स्ट है आकवर्दा जनम कित्थे होया हाँ जी आकवर्दा जनम होया सी सिंद दे अमर कोट दे विच एम सी क्यों बन सकते हैं आप ओही ले या ता कोई जादा आपड़ी टेल दे विच नहीं जामागे इनना दे क्योंकि जो इम्पोर्टेंट बन सकता उस दे वारे जरूर्द साहिनाल हांजी जीला A इलाही दा मतलव है जीला A इलाही दा मतलवा परमातमा दा तर्थीते Option B is the right answer. Next, औरंग जेव दुवारा अखीर विच कवजे विच लिया गया दखनी राज केडा सी. हाँजी औरंग जेव ने अखीर दे विच सब्तों लास्ट ते अपने कवजे दे विच केडा दखनी राज लिया गोल कुंडा. Option C is the right answer. Next, जाहंगीर्दी मां किस दी पुत्री सी? हाँजी जाहंगीर्दी मां किस दी पुत्री सी? अम बेर्दे राजबूत साशक दी. Option A is the right answer. Next, आकबर नामा किसने लिखिया? हाँजी अकबर नामा लिखिया अबुल फजल खाने. Option A is the right answer. अबुल फजल ने अकबर नामा लिखिया. Option A is the right answer. Next, नूर जाहंदी जाहंगीर्दाल शादी कदों होई? थाजी नूर जाहंदा व्याँ जाहंगीर्दाल कदों होया? सोलांसो ग्यारा इस्विदे विच्च. Option C is the right answer. कि नूर जाहंदी जाहंगीर्दाल व्याँवा ओ सोलांसो ग्यारा इस्विदे विच्च होया? Next, नूर जाहंदी उपादी किसने ता रन कीती? हाँ जी, नूर जाहंदी उपादी ता रन कीती सी महरू निशाने. Option C is the right answer. Next, नूर जी, सुले कुल दा अर्थ है. हाँ जी, सुले कुल इस दा अर्थ है. सरभ्या पी शान्ती. Option B is the right answer. Next, जी, हाँ जी, नेक्स्ट है. सुले कुल देविचार दे अधारथे आखबर नू साशन चलोण विच सहाईता किसने दिती सी? अभूल फसलने. Option A is the right answer अबुल फजल ने अकवर नुँँएस विचारते साशन चलोंधी सहाईता जान देदित्ती सिगी Next एजी चंदेरी दी लडाई विच राजपूतानुँँख ने हराया हांजी चंदेरी दी लडाई दे विच राजपूतानुँख राया सी चंदेरी दी लडाई देखो बाबर अते राजपूताने विचकार होई ता इस देविच बाबर ने चंदेरी दी लडाई देविच राजपूतानुख रादत्ता सी Option A is the right answer एकना MCQA बहुत पुच्छी आजान दा एक्जाम देविच कि गुरु नानक देवजी देनाल बावर्दी मुलाकात किन्न में हमले दोरान हुई ता राइट आंसर होगती जे हमले दोरान नेक्स्ट है आलमगीर्दी उपादी किसने तारंकिती हाँजी आलमगीर्दी उपादी तारंकिती सी औरंक जेवने Very important option C is the right answer Next है हमाजू दा अर्थ है हाँजी हमाजू दा अर्थ है किसमत वाला Option number B is the right answer है हमाजू ता हुन जल्दी नाल कमेंट बॉक्स दे विचलिको कि हमाजू केडे गुरु दे समकालीन सी Next है बावर पिता वाले पासेतों किस दी पंजमी पीडी सी हाँजी बावर अपने पिता वाले पासेतों किस दी पंजमी पीडी दे विच्चाया सी तैमूर दी तैमूर वारे तुसी सुनेया हुना Option C is the right answer ठीके ता तैमूर दी पंजमी पीडी सी गी बावर Option C is the right answer Next है बावर ने केडी उपादी ता रनकीती हाँजी जी में आकबर ने आलमगीर दी उपादी ता रनकीती सी ना ता बावर ने उपादी ता रनकीती सी गाजी दी Option number A is the right answer Next है हाँजी दू अस्पा शी अस्पा केसने शुरू किती दू अस्पा शी अस्पा केसने शुरू किती अस्पा शी अस्पा जहां गीर ने शुरू किती Option number B is the right answer Next है गोकल चूडामन बदन सिंग ने केस दे काल वेच विद्रो किता हाँजी गोकल चूडामन बदन सिंग ने औरंग जेव दे काल वेच विद्रो किता Option number D is the right answer ओरंग जेव ओरंग जेव आई थे Next है जात अते स्वार्दा स्वांद केस नाल सी हाँजी जात अते स्वार्दा स्वांद सिंगा मनस्वदारी दे नाल Option number B is the right answer मनस्वदारी कौन सिंगे मैं तो नूँ अल्रेडी दास चूड किया जेड़े लगान दे रूप विच जापके साथ जेड़े लगान कठा कर दे सिंगे ठीके इस दा अर्थ सिंगा पदवी Next है जी वेरम खा कौन सी हाँजी वेरम खा एक सी या सी Option number A is the right answer Next है सदर उस सदूर हुंदा सी हाँजी सदर उस सदूर एक कौन सी गा तार्मिक मामलें आते दान भी पागदा मुखी सी Option number A is the right answer Next है उपस दे अधा आर्ते पूम्मीदा सही करम है हाँजी उपस दे अधा आर्ते पूम्मीदा जेड़ा सही करम सी गा Option B is the right answer Next है पानी पद्दी दूझी लड़ाइ kes kes विचकार हुई सी हाँजी पानी पद्दी दूझी लड़ाइ जेड़ीकी बहुत फेमस रहिया पानी पद्दी दूझी लड़ाइ अकवर अते हेमूदे विचकार हुई सी Option A is the right answer नेक्स्ट है चेरसा सूरी अते बंगाल दे नबाव विचाले 1533 इस्वीदे विच केडी लड़ाई लड़ी गई हांजी चेरसा सूरी अते बंगाल दे नबाव विचकार 1533 इस्वीदे विच सूर्जगर्दी जड़ी लड़ाईया होई सी अफ्ष्चन A is the right answer सूर्जगर्दी स्थांते ही होई सी हमाजु दी मौत के में होई सी लाइबरेरी दिया पौडिया तो डिग के अफ्ष्चन D is the right answer सूरी सामराज दा साशनकाल कदों तों कदों तक रहा हांजी सूरी सामराज इस दा साशनकाल रहा सी पंदरासो चाली तों पंदरासो पंताली इस वी तक Option C is the right answer एक गुरू अंग देव जी दे सामकाली इन सी Next चेरसा सूरी दी मौत होई कदों सी पोडियां तो डिगके होई सी पर होई कदों वाई मैं पंदरासो पंताली नू Option D is the right answer Next Next मुगल राथ दा तीजा बादशा कौन सी हाँजी मुगल वाईश दा तीजा बादशा सीगा आकबर Option A is the right answer Next पाणी पद्दी दूजी लडाई जेडी की आकबर अते हेमू देविचकार होई सी एक कदों होई हाँजी पाणी पद्दी दूजी लडाई आकबर अते हेमू देविचकार पांज नबंबर 1565 देविच होई Option B is the right answer पाणी पद्दी पहली लडाई बाबर अते इब्राहिम लोद्दी देविचकार 1526 विनू होई सी एवी तुसी ते आंची रखना Next आकबर दा सामकालीन कौन सी आकबर दे सामकालीन जेकर गुरुगा देविचों पुछलेया जाविता सानी दे नलदास दवांगे पर जेकर मुगला देविचों ही पुछलेया ता फिरसी के मेद सांगे मुगल होगे जाक सूफी संत होगे ता आकबर दे जड़े सामकालीन सी ओसी सेख सलीम चिस्ती Option D is the right answer Next चांद बीबी हाँजी चांद बीबी ने मुगलादा टाकरा केडी लडाई विच कीता चांद बीबी ने मुगलादा लेडा टाकरावा ओ एमद नगर दी लडाई दे विच कीता Option B is the right answer Next आकबर ने आपने हाँजी आकबर ने अपने सोतेले परा दी मौद तो मगरों काबूल नू अपने सामराज विच कदो मुलाई या 1581 दे विच Option C is the right answer Next आकबर नो पारती रास्टरबाद दा पिता किस हस्ती ने अख्या हाँजी आकबर नो पारती रास्टरबाद पिता पंडित जवाहर लाल नेहरू ने अख्या सी Option A is the right answer Next जाहांगीर दा साशनकाल केडा सी हाँजी जाहांगीर गुरु अर्जन देवजी दे समकाली इन सी ठीके ते इनना दा साशनकाल सी सोलांसो पांजटों सोलांसो स्ताईस्वी Option C is the right answer Very important Next East India Company केडे मुगल बाशा समय पारत आई सी हाँजी East India Company जाहांगीर दे समय पारत विच आई सी Option B is the right answer Next जाहांगीर अतियोस दे पुत्तर खुसरों विचकार पैर वाल्दा युद्ध कदों होया हाँजी जाहांगीर अतियोस दे पुत्तर दे विचकार पैर वाल्दा युद्ध होया सी A होया सी 1666 दे विच Option D is the right answer Next जाहांगीर अते राना अमर सिंग मेवाड विचाले संधी कदों होई हाँजी जाहांगीर अते राना अमर सिंग दे विचकार संधी होई सी 1615 दे विच Option D is the right answer Next अब्दूल रहीम खान ए खाना केस दा पुत्तर सी हाँजी अब्दूल रहीम खान ए खाना ए बैरम खा दा पुत्तर सी Option C is the right answer Next जाहंगीर ने अपने केडे पुत्तरनू जाहांगीर दी उपाद्धी दित्ती हाँजी जाहांगीर ने अपने पुत्तर खुरम खानू अगला बाद शाबना ए यासी Option C is the right answer खोशरो तां इन्ना दे मतलव के खोशरो दे ताई विरोध हो गई सी ते गुरू अर्जन देवजी दी सही दिदावी मेन कारंसी की खुशरो दी सहाइता करनी नेक्स्ट है नियादी जन्जीर केडे मुगल बाश्यानी लगवाई सी जाहांगीर ने Option B is the right answer जिन्दा पीर केडा मुगल बाश्या अखवोंदा है हाँजी जिन्दा पीर बोल्लिया जान्दा सी जी ओरंग जेवनू Option A is the right answer ओरंग जेवनू जिन्दा पीर बोल्लिया जान्दा सी ठीक है नेक्स्ट है ओरंग जेवने अपने पिता साथ जहानू केडे किले विच कैद किता जी में कितो हानू बता है ओरंग जेव एक कटड़ मुसल्मान सी तो उन्दाने अपने सिख तरम दे विच वी की कोज नहीं किता है ये सबनू अपनू पता है कि किन्ना खत्रना खादमी सी है जी दे विच आप बोल साइद है कि दिल है इनी ता ओरंग जेव ने अपने पिता साथ जहानू वी नई शड्डिया सी उन्णा वी इन्ना वी जेल विच कैद किता सी क्यों किता सी क्यों किता सी क्योंकि साथ जहान दी बेगम दी जोदो डेथ होई सी ता ओस्तों बादे उधासरयां लाग गे सी ता औरंग जेवने सोच्चा कि तूनी हुण राजपाग चला साकदा ता इन्ना ने उन्ना नुचक्के जेल्दे विच कैद करता ते आप आवदा राजपागा जेडा संबाल ले आसी इन्ना ने इन्ना नुच जेल्दे विच कैद किता सी आगरेदे किलेदे वेच अफशन ची is a right answer खे ए नेक्स्ट है अबूल फजल्दा कतल किता सी वीर सिंग बुनदे लाने ओफशन नुबर बी is a right answer पार्त दा अंतिम मुगल बाश्या कौन सी? पार्त दा अंतिम मुगल बाश्या कौन सी? अंतिम मुगल बाश्या कौन सी? पार्त दा अंतिम मुगल बाश्या कौन सी? जहांदर सानू गद्धी ते बैठन विच मदद किसने किती? जहांदर सानू गद्धी ते बैठन दे विच मदद दिती सी? जुल फिकार खाने? option B is the right answer है अब्दुल हामिदल हौरी दी रचना पादशा नामा अब्दुल हामिदल हौरी दी रचना मा है पादशा नामा एकेडे मुगल साश्क देनाव सबंदी ता हाँजी जडी पादशा नामा मा एक सान जहां देनाव सबंदी ता option A is the right answer सान जहांणू देखो सान जहां दी गल करिये इननानू मुगल बादशा दे, साशन काल दा, जा मुगलां दा सुनेरी काल बोल लए जहां दा सही मिलान करो देखो एथे तो अनों एक साइड कार्जकाल देते हैं दूसरे साइड होना था समालिक या हुए आवा ठीके आप अब हादर मुगल बाश्या देनाम लिके हुए है ता एक मैं तो अनों एथे दसना चोनी हैं कि जिमी आपने सिख तरम देविच गुरु गद्धी सी कि पहले दूजे गुरु कौन सी दूजे गुरु कौन सी तिजे गुरु कौन सी ओसी तरह इनना देता छोटे-छोटे इलाके सी किसे कोले दिली दा सी किसे कोले बंगाल दा सी किसे कोले केडा सी गा जा किसे कोले पंजाव दा सी ठीके इदना आपा बोल साक देया ता ए लाके सी गे इन्ना दा समा रेहाजी, केडा समा रेहाजी इन्ना दा स्तारांसु, फर खूशियर दा रेहाजी स्तारांसो तेरांसो उन्नीस वी तक दा, ते बाबबंदा सिंग भाधर जिनु सहेद वी इन्ना दे हुकमा तेही इन्ना ने करवायाजी, अगे मुहाम्मद शादूजा इन्न देविच रखना वैसे कुश्वी आसकदा एक्जाम देविच था पर मिन्नू लगदा जिते तक जे कर बहुत ज्यादा डफ लेवल दा पौना होई एक्जाम फेरे आसकदे या पर अदर्वाइज नहीं ठीके ता ओफ्शन इते केडी राइट सी गी ओफ्शन इते ए राइट हांजी मुगल हकूमत देदो राण सब्तों पहलना योर्पी बपारी जो पाराताय सी ए आसई पुरत गाली ओफ्शन सी is राइट आंसर हो तुसी तिया आँच रखो πुरत गाली ही ज्यारप देया जेडे सब्तों पहलना पाराताय सी गे Jupiter दे विचो बपार करंदे ले ते पूर्त गाली ही एस तरह देया, जेडे सब्टो लास्टते पार्त विचों गई, वेस्टा पैम अन्दियां कि Istok talk Hakrite सब्फथ ध फैसल देविच गोह जो 50自ब्स छोटा राज यहा चैसा पूर्त गाली सब्थो लास्टते गई वहाद विचों, अजात करके नेक्स्ट है फर्खुशयर नू गद्दी ते विठो और विच सहाईता किती हांजी फर्खुशयर नू गद्दी ते विठो और विच सहाईता किती शेयदपरामाने Option A is the right answer Next नादिर्शा 173.729 दे हमले समय केडे मुगल्दी हकूमत सी हांजी जोदो नादिर्शाने हमला किता सी तो ओस समय 173.729 तक केडे मुगल्दी हकूमत सी मुहमद शादी सी Option C is the right answer ठीके इस गल्दा तुसी ती आन रखना Next हांजी है हैदराबाद नू निजाम उल्ल मुलक वल्लों स्तंतर करन समय केडे मुगल्द बादशादी हकूमत सी जोदो हैदराबाद नू निजाम उल्ल मुलक वल्लों स्तंतर किता गया तो ओस समय केडे बादशादी हकूमत सी गी ता एब भादर्शा पहला दी हकूमत सी, option C is the right answer, next है बावबंदा सिंग भादर्जीनू केडी लड़ाई दोराण कैद किता गया, हांजी बावबंदा सिंग भादर्जीनू गुर्दास मंगल दी लड़ाई जेडी की सतारां सो पंदरां दे विच होई सी, इस दे विच कैद कर लिया गया, option B is the right answer, ओस्तो बावबंदा सिंग भादर्जीनू स्तारासो सोलाई स्वीदे विच सहीद किता गया, जून स्तारासो सोलाई दे विच स्तारासो पंदरां च कैद किता, ता देखो किनना समाई नानू तसी है जेडे, मुसलिम तर कभूल करन दे लड़ाई दि पर खोषियर दे हुकमाँ दे होई सी कत कित्थे होई सी दिल्ली दे विच नेक्स्ट रहें, स्तारासो ठत्ति तों अर्सतारां सो उन्ताली विच केडे लुटे रे तारवी ने मुहाम finest शारंगीला तो कोहे नूर हीरा लुटे आह जही मौम्मस शारंगीला तो कोहे नूर ह पारत उपर आठ वार हमला करनवाला एमद शावदाली कि थोंधा शासक सी होंतो अनों ये वी आ सकता कि आमद श्यावदाली नेपार्थ ते खिनने हमले कीते आठ्थ हमले कीते ते कित्थों दा सिगा अफगानिस्थान दा सि ये मराथा सिजी ओफशन डेजर आइटा हमसर अफगान सी गा युद्ध कि दिना लड़या सी पानिपद्धा जो बहुत ही फेमस पंजाव देविच पानिपद्धी पहली लड़ाई पानिपद्धी दूजी लड़ाई पानिपद्धी तीजी लड़ाई अपने इतिहास देविच वहत फेमस हा पानिपद्धी तीजी लड नेक्स्ट रहें, अंग्रेज्जा विरोध अठारांसो सत्वंजा इसवी देविदरो धा कमांडर कौन सी? हाँजी मैं था उनु दस पहला ही दसे आवा कि अंगरेज्जान दे विरोध जेड़ा ठारा सुस्त वंजा इस विदा विदरो किता सिगा पूरे पार्तियान एक का करके उस दे कमांडर कौन बनाए सी बहादर शादूजा अफ्शन बेजा राइट आंसर नेक्स्ट है मन साबदारी पर नाली विचाकवर्दी सहाईता करनवाला मीर बक्षी कौन सी हाँजी मैं एहे तो नू देखो एदे विच की बुल्या गया कि मन साबदारी पर नाली विचाकवर्दी सहाईता करनवाला मीर बक्षी कौन सी ता ए सिगा जी एक साब आज खाँ, option B is the right answer, मनसाबदारी, मनसाबदार, देखो मनसाबदा मतलव किया, एदा शाबदी कार्थ दीवी जी अपा गल करिये, मनसाब, इस दा मीनिंग होंदा पदवी, जानी के ओंदा, ठीके एते मनसाबदारा जेडे, इनना नु लगांदे रूपद विच तन खा मिल दी सिगी, त्योस तन खाणू बुल्लया जान्दा सी, जागीर, नेक्स्ट है, हांजी सा, ए, बे, खवर, केडे, मुगल समराटनू केहा जान्दाए, सा, ए, बे, खवर, केहा जान्दाए, बहाद दर्शा, पहलानू, ओफ्षन, इते, राइट आंसर एज ओफ्षन दे, नेक्स्ट है, मुगल काल समय तोप खानने दे मौक धिकारी नू की केहा जान्दा सी, ए, बे, बे, खवर, काल दे समय जड़ा तोप खानने दा मौक धिकारी हुंदा सी, उसना मीर आतिष बोल्लया जान्दा सी, ओफ्षन is a right answer, नेक्स्ट है, आखवर दे विच्छ तोडर मालनू दिवाने आलादी पदमी मिली सी Option B is the right answer Next बहाद दर्शा पहले दा उत्रादिकारी कौन सी अजी बहाद दर्शा पहले इनना दे उत्रादिकारी कौन बने सी जहां दर्शा Option A is the right answer Next औरंग जेवदे खिलाफ 1688 इस्वीदे विच विद्रो करनवाला राजपूत सैनिक केडा सी हांजी औरंग जेवदे खिलाफ 1688 इस्वीदे विच विद्रो करनवाला राजपूत सीगा दुर्गादास राथाड Option C is the right answer Next हेट लिखें दे सही मिलान करो हांजी इसदे विच किया तो अनुलडाईया लिखें ते एक साइड समा लिखें विजा पूर्दी जित्ता जेडी एक दो जित्ती गई सी 1688 इविच गोलकुंडा दी जित 1687 इच सामुगड दी जित 1688 इच खिदराना दी जांग 1785 इच होई सी वादशा इरान अते मुगला विचाले टकरादा जेडा खेत्तेल सीगा ओसीजी कंदार ओफ्षन ए इस राइट आंसर नेक्स्ट है तुझके जाहांगीरी दा लेखक कौन सी हांजी तुझके जाहांगीरी दा लेखक सीगा जाहांगीर ओफ्षन सी ए जा राइट आंसर नेक्स्ट है आकबर ने गुरु अमर्दाजी दे पुत्री बीबी पान नी देना किन्नी जमीन लखवाई हांजी आकबर तो अनो पता गुरु अमर्दाजी नू मिलन देली गोयंद बाला आई सी ते ओथे इन्ना ने अपनी जडी जमीना पेट करनी चाही जाँपके ते ने आकचड़ावानी चड़ाया जान्दा ना इस तरह ओशावनाल इन्ना ने मतलब गुरुजी नूँ पेट करनी चाही सी पर गुरुजी ने मना कर देता तौस्तों बाद इन्ना ने फिर भी बीपान नी जी जानी के गुरुजी दी पुत्री दे नाम ते उन जमीना जी लखवा देती सी ठीके किन्नी लखवाई सी 500 विग्गे Option D is the right answer Next बावर ने अपनी आतम कथा बावर नाम जा तुझा के बावरी केडी लेंग्युज दे विच्टे लिखिए हांजी बावर ने आपनी आतम कथा लिखी सी बावर नाम जा तुझा के बावरी यह लिखी गया तुर्की देविच Option A is the right answer सर बावर श्रीगुरु नानिक देवजी दे सामकाली न मुगल बाश्रा सीगें ठीकें ओफ्षन एद विच ए राइटा की तुर्की नेक्स्ट है दिल्ली ते मूड अधिकार करन अते दिल्ली विच अपने दूजे राज दिलक उपरंत हमांजु कदों ताक साशन कार सकेया तोटल शेम हीने ओफ्षन सीज हा राइट आंसर नेक्स्ट है काला नूर वेच राज दिलक दोरान अकवर्दी उमर किन्नी सी अकवर्दी तास पोशिया जा राज दिलक बोल सक्देया काला नूर्दी विच होया तो समय ना दिल्ली उमर सी साढ़े तेरा साल जिसनों आपा तेरा सही कवर्टा दो लिख सकने तो ओफ्षन बी थे राइट आंसर है नेक्स्ट है जी मुगल सैनिका ने केस नू हराया अथे 1530 वेच चितोड ते अधिकार कर लिया अजी मुगल सैनिका ने राणा परताप सिंग नू हरा कि 1530 दे वेच चितोड ते अधिकार कित तासी अप्षण नबर इथे रहाइट आँसर अजी D. राणा वीजे सिंग नेक्स्ट है पार्त विचमन साबदारी प्रथा दी उत्पती किस दे साशनकाल नाल सबंदित है अजी पार्त दे विचमन साबदारी प्रथा दी जडी उत्पती है एक इन्ना दे साशन काल दे नाल सबंदिता ये हैगी अजी सबंदित चंगेज खाँ दे साशन दे नाल ओफ्शन सीजा रही चांसर नेक्स्ट है आकबर ने किस उदेश नू मौख राख दे होई मनसाबदारी प्रथा शुरू किती आकबर ने मौख देश रख्या सिगा मनसाबदारी प्रथा शुरू करन दा ओकी सिगा सेना दे नाल नाल अमीरी वर्ग दा गठन करना ये विल्कुल ठीक है ठीक है ओफ्शन ए ही इत्थे राइट आंसर है नेक्स्ट है जी मनसब किसनू परदान कित्ते जान्दे सन राज दे सारे राज अधिकारियानू ओफ्शन बी इसा राइट आंसर नेक्स्ट है औरंग जेव दे साशनकाल विच जाट विद्रोधा नेत्ता कौन सी हांजी औरंग जेव दे समेदे विच जाट विद्रोधा नेत्ता सीगा गोकला जिमीदार ओफ्शन D is the right answer नेक्स्ट है केडा मुगल समराट बीना बजोन विच कोशल सी हांजी बीना बजोन विच केडा माहर सीगा औरंग जेव ओफ्शन A is the right answer नेक्स्ट है आलमगीर दूजेनू सिंगा शंते बिठो अंदोराण केस ने राजा निर्माता दी पूमीका निवाई आलमगीर दूजेनू संगा शंते बठो अंदोराण राजा निर्माता दी पूमीका निवाई इमाद उल मुलक ने ओफ्शन A is the right answer नेक्स्ट है पाणी पत दे तीजे युद्धों बाद एमद शावदाली ने पार्त शड़न तो पहला हेट लिखिया वेच्चों केसनो पार्त दा समराढ कोशित की ता हां जी देखो पाणी पदा जो तीजे और युद्धों हुया सिदे विच आहमद शावदाली दी जित्तों हुई सी जानी कि अफगान जित्ते सी मराठे हार गई सी ते पाणी पद्धे तीजे जूद तो वाद जदो एमद शाह अवदाली ने पायत शड़िया सी, अफगान बाप पस जान लगया सी, तो समयो पार्त दा समराट को शित कर गया सी, सालम दूज जानू Option B is the right answer Option A is the right answer Next Bengal वीच वावरदा समकलीन शाशक कौन सी? Bengal वीच वावरदे समकलीन कौन रही? ता वावरदे समकलीन सी जी, नुसर्त शा Option C is the right answer Next शेर सादे काल वीच टकसालनादी संख्या किन लगया सी? शेर सादे काल वीच टकसालनादी जडी संख्यावा? एसी ते Option B is the right answer Next है छेर सादे दो परमोख सिक्के जन हाँजी छेर सादे दो परमोख सिक्के चलाई सी एक चांदी दा रुपईया एक तामबेदा दाम ति चांदी दा रुपईया किन्ने ग्रेंदा सिगा 178 ग्रेंदा Option B is the right answer Next है पेट्रा डियोरा की सी हाँजी पेट्रा डियोरा की सी पेट्रा डियोरा एक पवनानू सुजोन दी सली सी Option C is the right answer Next है मुगल वस्तु चीलप केडिया सलीया दा मिश्रन है हाँजी मुगल वस्तु चीलप आजे दा एफारसी अते पाथी सलीया दा मिश्रन Option D is the right answer Next है मुगल वस्तु सिलप केडियां सेलियां दा मिश्रन है हांजी ऐजा टेस्ट तो से आंसर लिख सागदें इस दा कमेंट बॉक्स दे विच क्योंकि रुपीट हो चुके है सांज अहां दुवारा दिवाने आम बना और देश दराम्ब विच हेट लिखियां विचों केडा कथन टुकमा है हांजी सांज अहां ने दिवाने आम बनाया सी तेस देश दिस दराम्ब विच केडा कथन अजिडा टुकमा वह उसी पहला रीड कर लेने है परथा विच संतोष बहतर साशन मदद करना गलता है पराद्धी दरनों निरंतरन करना एवी गलता यह टुकमा नहींगा ताज मेल दा सफेद संग मरमर शांती दा परती का एवी गलता है राजे दा निया छोटे वड़ेनों इको जेहा मनना ओफ्शन बी थे राइटा आंसर है नेक्स्ट है इक सिलालेख विच केहा गया कि दिल्लीदे सुल्तान नुँ खुदा दुवारा चुनिया गया ताए है गया अल्ला उद दिन किल जी ओफ्शन बी जो राइटा आंसर नेक्स्ट है हेट लिखे हैं विचों केडा मुगल चार बाग दी एक जगा नहीं है हाँ जी केडा मुगल चार बाग दी एक जगा नहीं है तै हैगा कुबक्त उल इसलाम मस्जिद Option B is the right answer Next है मुगल साशंदी पहली इमारत केड़ी अते कित्थे है मुगल साशंदी जड़ी पहली इमारत केड़ी अते कित्थे है हम आजूदा मकवरा दिल्ली दे विच Option C is the right answer Next है इबादत खाना ते पंच महल दा निर्माता कौन सी इबादत खाना ते पंच महल दा जड़ा निर्माता वा एस ये अकबर Option D is the right answer Next है विश्व शांती दा विचार के समुगल साशक ने अग्गे बदा आया हांजी विश्व सांती दा विचार जड़ा ए अकबर ने अग्गे बदा आया Option C is the right answer Next है बावर दे सामराज विच शामिल सी बावर दे सामराज दे विच शामिल सीगा कौन सीगा काबूल दा खेतर पंजाब दा खेतर आधुनिक उत्तर परदेश दा खेतर उपरोकत दा तिन ने ठीका ते आधुनिक राजस्थान दा खेतर नई सी जाने के पहले तिन ठीका ते पहले तिन option C दे विच दित्ते होया option C is the right answer है हांजी next है हांजी केड़ा युद्ध होया सी जिस दे विच एक पास से तो पहली वार तोप पांदा उप्रियोग कित्ता आगिया सी ता सब्तों पहलना इन्ना दे विच पहला युद्ध जिड़ा ओं हैगा पाणी पत दा युद्ध पाणी पत्द य युद्ध गृकितों आपनी पता सब्तों पहलना तोप खाना अयाई बावर कोले शी का निप युद्ध दे विच पहलना तोप पांदी जिड़ी वर्त आ कितीसे दे विच इब्राह्यमलोदी आ ग्या हिए शी पाणी पद्ध पहले लड़ाया जेड़ी एहे बावर थे बावर अते किन दे विचकार होई सी इबराहिम लोधी दे विचकार होई सी ठीके ताँ पाणी पद्ध युद दे विचेक पास से तो पहली वार तोपन आपियो किता गया सी Option number A is the right answer Very important Next Hate लिखे बादशाहा विचों केस नू कलंदर किहा जान्दा है हाँ जी केड़े बादशाह नू कलंदर किहा जान्दा जी में शेर साज अहां दी गल करिये ओना नू सुनेरी काल बोल ले जान्दा ठीक है ओना दे समेनू औरंग जेवनू जिन्दा पीर बोल ले जान्दा इसे तरह ते कलंदर बावर नू किहा जान्दा Option number A is the right answer Next बावर ने सब्तों पहला पादशादी उपादी तारन कित्ती सी Option number B is the right answer Next हेट लिखे युद्धा विच्चों केसे एक विच्वावर ने जेहाद दी कोशना कित्ती सी हां जी इन्ना दे विच्वावर ने खानवा दे युद्ध दे विच्च जेहाद दी कोशना कित्ती सी Option number B is the right answer Next बावर दियां तिन पत्नियां सन हेट लिखे विच्चों कोण औस दी पत्नी नहीं सी हां जी बावर दियां तिन पत्नियां सी गियां केडियां केडियां पत्नियां सी गियां माहम, गुलरूस, दिलबर ते इन्ना दे विच्चों गुलवदन इन्ना दी वाईफा जेडी हो नहीं सी Option C is the right answer बावर्दी आतम कथा, तुझ के बावरी जे किस पाषादे विच लिखी गई है हाँ जी बावर्दी जीडी आतम कथा हो है तुझ के बावरी ते तुर्की पाषादे विच लिखी गई है Option A is the right answer तत्ते तो तुसे याद रख लेघ़त तुर्की पर तो उन्हों एभी आसागदा बावर्दी आतम कथा दा नामा हो सागदा हो थी ना लिखे आवे तामी तुसी ते आंचरकना कि तुर्की दे विच लिखी गईया ठीके तुर्के बावरी अकबर दे बाद सता संबालन वाले उस्दे पुत्तर सलीम नूँ डैश दा किताब मिलिया जिस दा अर्थ है विश्व विजेता अकबर दे बाद सता संबालन वाले उस्दे पुत्तर सलीम नू जाहांगीर दा किताब मिलिया ठीक है उस दे पुत्ते दा नाम किसी सलीम जिसनों जाहां गिर्दा किताब मिले जिसदार्थ सी विश्य विजेता option B is the right answer next है दिली दा लाल किला अते जामा मस्जिद डैंस दे शाशन काल दी बास्तू कला दी विशाल उपलब्दिया हन ताई है जी साँ जहां दे पानी पद्धी पहली लडाई पार्थ विच गुलाम राजवांश नाल सबंदी ता तुराइन दी दुझी लडाई दी गालकरिये पार्थ विच तुर्की दे नाल सबंदी ता तुर्की साशन दे नाल सबंदी ता option एदी वेच्च देखो तुसी केड़ी बन रही है एक साइड ता ता उनु सुच्चियां देती हुए दूजी साइड उना दे नतीजियां दी सुच्चिय देती हुए ठीके ता option एदे वेच्च दी राइट आंसर वां दिया कि पहले दा एड जेड़ा फोर आ गया ठीके फोर उना ने फाइव नू लिख्या हुए पार्त वेचो मुगल साश्य ना जेड़ा एदे विच्च है नी सिगा ठीके 4 मैं 5 नू लिख्धिता हां जी नेक्स्ट है केस मुगल साश्य के पनी लिखत विच पार्त दी हांजी केडे मुगल आइज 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 हेटली क्या विचों केड़ा व्यक्ति अन पड़ सी हांजी इनना दे विचों अन पड़ सी गा आकबर option C is the right answer next हाल्दी का टी दी लडाई किस दे विचकार होई सी हांजी हाल्दी का टी दी लडाई या जेडी आकबर अते राणा पर ताप सी इंग दे विचकार होई option C is the right answer next हाल्दी अकबर दुवारबना आए गए उपासना पवंदा नाम केसी आकबर दुवारबना आए गए पवंदा नाम सी जी केसी गा इबादत खाना option C is the right answer next सती प्रथादी निंद्या करनवाला मुगल सम्राठ कान सी हांजी सती प्रथादी जीने निंद्या किती सी सब्तों पहलना ये मुगल सम्राठ सी अकबर option C is the right answer next दीन ए इलाही बनाण दा मूल उदेश सी हांजी दीन ए इलाही बनाण दा मूल उदेश सी संसारिक पाई चारा Option C is the right answer Next है आखवर दे 21 केस दरवारी ने देन ए इलाही नू सविकार किता सी हाँजे देन ए इलाही बना उन दा मूलू देश सिगा संसारिक पाई चारा पर आखवर दे 21 दरवारी ने इस नू सविकार किता सी ते ओ सिगे बीरवल Option B is the right answer Next है जोदो इस्ट इंडिया कंपनी दा गठन होया सी उस समय पार्थ दा मुगल बाश्या कौन सी हाँजे जोदो इस्ट इंडिया कंपनी दा गठन होया सी उस समय पार्थ दे मुगल बाश्या सी गे जी कौन सी गे हांजी जदो इस्ट इंडिया कंपणी ना गठन होया सी ता उस समय मुगल बाश्या कौन सी गे उस समय मुगल बाश्या सी आकवर इक गठन दे समय ता मुगल बाश्या आकवर सी पर जेकर तो हनों आकवर दी दूसरी राजता निया जेडी एकेडी सीगी ता आकवर दी दूसरी राजता निया दे विच्चों सीगी फतेव पुर शिक्री Option number C is the right answer Next है महापार्थ दा फार्सी दे विच्चन वाद कित्ता सी बदाउनी ने Option D is the right answer Next है आकवर दे साशन विच्च डैंश सेनापती सी आकवर दे साशन काल दे विच्चोंस दा सेनापती कौन सीगा मीर बक्षी Option D is the right answer Next है मुगल जागीर तकनीकी रूप दे विच्च इनना दे विच्चों की सीगा ता मुगल जागीर तकनीकी रूप दे विच्च सीगा किसे अधिकारी दे लेई पुमी मालिये दा सौंपना Option C is the right answer Next है मुगल समराथ दा मीर बक्षी केस विपाग दी परदा अंगी करदा सी हाजी मुगल समराथ दा मीर बक्षी सैना संगठन दी परदा अंगी करदा सी Option C is the right answer Next है अकवर दुवारा जित्ते गई पर देश्या विच्चों उडिसा दा साशक के सनू बना याग्या सी हाजी उडिसा दे साशक बना याग्या सी निसार खाननू Option A is the right answer Next है रामचरित मानस दे रचिता तुलिसी दास के साख सक दे समकालीन सी यह में तो उनुपहला भी करवादता के तुलिसी दास समकालीन सी अकवर दे पर कीदी रचना किती नाने रामचरित मानस दे Next है आखवर दी आखरी जित सी हाँजी आखवर दी आखरी जित सी गी असीर गाड़ दी Option A is the right answer Next है आगरे नू अपनी राजता निबनोण वाला पहला मुगल बाशा कौन सी आगरे नू अपनी राजता निबनोण वाला पहला मुगल बाशा सी जी अकवर Option C is the right answer Next है आखवर देदर्वार विच सब्तो मशुहूर चितरकार कौन सी आखवर देदर्वार दे विच सब्तो मशुहूर चितरकार सी अब्दुल समद Option A is the right answer Next है कश्मीर दा अकवर नामतो परसिद सुल्तान सी सुल्तान जैनूल आपदिन सुल्तान जैनूल आपदिन Option D is the right answer Next है मुगल काल विच सेना दा परदान हेटली क्या विच्छों कौन सी मुगल काल दे विच सेना दा परदान मीरुत बक्षी सी Option B is the right answer Next है मुगल काल पार्त विच राजदी आम्दंदा मौक सुरोत की सी Option C is the right answer Next है डैंश ने आगरानू अपने सामराजदी राजदा नीबना या सी हांजी राइट आंसर है Option C शिकंदर लोद्धी शिकंदर लोद्धी ने आगरानू अपने सामराजदी राजदा नीबना या सी Next है आगराने सब्तों पहला अपने विवहारीक सवांद राजद पूता ने केस संगरे दो आर जांक जेस संगरे नाल स्थापित कीते हो केडा संगरे सी आँजी आकवर ने सब्तों पहला अपनिविभारीक सवांध राजपूता दे कशवाहा ग्रे नाल स्थापित किते ठीके, ओफ्शन नमबर इथे B, राइट आंसर है जी नेक्स्ट है, मूल साशन विच तामबेदा शिक्का कहला उन्दा सी हाँजी मुगल, मुगल बूलना सी मैं, मुगल जनके मुसल्माना दे समय दे विच तामबेदे शिक्के नू की बूल्लया जान्दा सी सरप्रस्ती दित्ती गई सी हाँजी पेंटिंग नू जहांगीर दुवारा सरप्रस्ती दित्ती गई सी ओफ्शन सी जा राइट आंसर नेक्स्ट है, नूर जहांदा मूल नाम की सी नूर जहांदा मूल नाम सी महरू निसा Option number C is the right answer Next केस मुगल समराट दे दरवार विच बृटिस दोत तॉमस रो आया सी हाँजी केडे मुगल समराट दे दरवार दे विच बृटिस दोत आया सी जेसे नाम सी टॉमस रो ये आया सी जाहां गिर दिदरवार दे विच Option C is the right answer Next ओस मुगल महराणी दा नाम लिखो जेज़दा नाम सारे मुगल फर्माना अते शिक्यां ते लिख्या जन्दा है। जी नूर जहां जहां गीर्दी पतनी सी ते इन्ना दा नाम मुगल फर्माना ते शिक्यां ते लिख्या जान्दा सी किस दे साशन काल विच्छ गुरु अर्जन देव जी नू फांसी दी सजा दिती गई सी ओफ्शन नमबर इथे देखो ये अमसी क्यों इस तरह नहींगा इथे तो नुए आ सकता कि गुरु अर्जन देव जी दी सही दी किनना दे हुकमाते होई सी जहां गीर्दे ओफ्शन C is the right answer नेक्स्ट है दो अस्पा सी अस्पा प्रथा किसने शुरू किती हांजी दो अस्पा शी अस्पा प्रथा जहां गीर्दे शुरू किती सी ओफ्शन B is the right answer नेक्स्ट है मुगला अते में वाड़ दे राणा दे विचकार ची तोड़ दी संदी केस साशक दे साशन काल दो रान होई सी हांजी मुगला अते में वाड़ दे राणा दे विचकार ची तोड़ दी संदी जाहां गीर्दे साशन काल दो रान होई सी ओफ्शन B is the right answer नेक्स्ट है इत्माद उल दौला दा मक्वरा आगरा विचकेस ने बनवाया सी ओफ्शन C is the right answer नेक्स्ट है इत्माद उल दौला दा मक्वरा आगरा विचकेस नूर जहां ने बनवाया सी फार्सी हमलावार नादर्शा लेगा सी ओफ्शन B is the right answer इसे तो बाद की किता सी औरंग जेवने औरंग जेवने बोल लेया सीगा कि तुसी हुन सामसंबाल नहीं कर साकदे ता उन्ना ने आप राजपाग संबाल लेया सी ते सांज अहानू चाके जेल देविच कैद करता सी कित्थे कित्था सी आगरा हांजी नेक्स्ट है हेट लिख्या विच्चों किस मुगल साशकनू पवंदा राजकुमार केहा जान्दा है हांजी ना दे विच्चों केडे मुगल साशकनू पवंदा राजकुमार बोल लेया जान्दा सांज अहानू ओप्शन C is the right answer सांज अहान दे साशनकाल विच्च केडा विदेशी जात्री पार रताया जी सांज अहान दे साशनकाल दे विच्च मनू की पार रताया जी option D is the right answer next है मशहूर कोहेनूर हीरा किस खान विच्चों कड्टया गया सी हाँजी कोहे नूर हीरावा जेडा एक केडी खान दे विचो कड़िया गया सी गोल कुंडा दे विचो Option D is a right answer Next है मोती मस्जीद हेट लिक्या विचो के सनगर विचस देता हाँजी मोती मस्जीद आगरा दे विचस देता Option B is a आगरा Option A थे right answer है आगरा Next है मुगला दी मनस्वदारी परनाली एक गुंजलदार परनाली सी इस दे कुशल परदर्शन दे मौक थाम सन हाँजी इस दे कुशल परदर्शन दे मौक थाम सीगे दागा अभियास दा सही अभियास जगीरदार परनाली दा सही अभियास Option 2 थे 3 दो मेया ओफ्षन सी दिथे राईटा अंसर है हांजी अगला पंडित जगन नाथ हेट लिख्यां विच्छों केड़े राजा दे राज कवी सी ठीके ओफ्षन नम्बर बी इस दिथे राईटा अंसर है नेक्स्ट है दारा शिकों ने उपनिशना दा फार्सी विच अनुवाद केस नाम तों किता सी हांजी दारा शिकों ने उपनिशना दा फार्सी दे विच अनुवाद सिरे अकबर नाम तों किता सी Option number B is the right answer Next BB दा मकवरा है हाँजी BB दा मकवरा किस दा मकवरा वा? औरंग जेवदी पतनी दा Option number B is the right answer तो उन्हों यह आ सक्दा है कि औरंग जेवदी पतनी दे मकवरे नू केड़ी नाम नाल जाने आजान दा BB दा मकवरा Next औरंग जेवदी मौत हेट लिख्या विच्चों के स्थानते होई सी हाँजी औरंग जेवदी मौत एहमद नगर दे विच्च होई सी Option number A is the right answer Next औरंग जेवदा मकवरा कित्थे स्तेत है हाँजी औरंग जेवदा मकवरा दौलता बाद दे विच्च स्तेता Option D is a right answer Next Barnier धे Dash धे साशनकाल विच पार движ हाँ जी Barnier एक British कहे सक्देया कि British आदमी सिगा Barnier ने Dash धे साशनकाल विच पार 2 जातरा किती सी ता इनाने ओरंग जेवते साशनकाल विच पार 2 जातरा किती Option D is a right answer Mughals अमराट जेसने सब्तों वाद सांख्या विच हिंदू अधिकारिया दी नियोक्ती किती सी दा नाम दा सो हांजी मुगल समराट आरंग जेव जिनाने सब्तों वाद सांख्या विच हिंदू अधिकारिया दी नियोक्ती किती सी Option number B is the right answer Next है मुगल समराट औरंग जेव दा केडा साज बजोन दे सी वेरी इंपोर्टेंट हाँजी मुगल समराट औरंग जेव बीना साज बजोन दे सी Optionable C is the right answer Next है मुगल राजवानश दे आखरी साशक कौन सी? हाँजी इमें साथे सिख सामराज दे आखरी साशक सी गे मूर सिंगा शंते बैठनवाला आखरी मुगल समराट कौन सी? हाँजी मूर सिंगा शंते बैठनवाला आखरी मुगल समराट सी महामद शारंग जीला Option No.B is the right answer Next है हाँजी इन्ना दे विचो केडा मुगल बास्षाजी ने राजा राम मुहन राईनू दुत्त बना आके लंदन पे जिया सी ता एस ये आकबर दूजा Option C is the right answer Next है बकसर दे युद समे दिल्ली दा साशक कौन सी? हाँजी बकसर दा युद पिलासी दा युद तुसी सुनेया होना बहुत फेमस है बकसर दे युद समे दिल्ली दा साशक सीगे जी शा आलम दूजा Option No.B is the right answer एस तो इलावा important लडाईया जी मैं पिलासी दा युद बोलेया बकसर दा युद बोलेया मैंना important लडाईया ते वीडियो बना चुकी है पार्थ दे युद पर कि तुसी सर्च कर सकते हुद मैथ विद सुमन प्रीत कोर ता उनों जरूर देख रहा हुद विच सन भी करवाईया किनना देविचे कार केडी लडाई हुई कौन जे तूरे हा यह सारा मैं तो पूरी डिटेल देविच दस्या होया उसना link भी मैं तो दिस्क्रेप्शन बॉक्स देविच हेठा देद मागी हाँजी next है मंगोलां दे वंशेज मुगल कित्थों दे निवासी सी हाँजी मंगोलां दे वंशेज मुगल सी जेडे ओ कित्थों दे निवासी सी मद एशिया दे ओफ्शन बॉर सी जा राइट आंसर next है ओरंग जेव दे काल विच केडे सतनामिया ने बगावत करके नर नौल सेहर नू कबजा कर लिया सी हाँजी ओरंग देव दे काल दे विच गुरु नानिक दे पैरोकार सी जिन्ना ने नर नौल सेहर नू कबजा कित्ता सी ओफ्शन बॉर सी जा राइट आंसर next है नादिर्शानी हेटली ख्यां विच्चों किस दे साशनकाल विच पारत ते हमला कित्ता ओफ्शन लेखक आकबर दा अलोचक सी ओफ्शन बॉर बी इस जा राइट आंसर next है केड़ा लेखक आकबर दा अलोचक सी एमें तो और उन्हों आल्रेड़ी उपरक्रवा चुकी है एजा टेस्टर तोसी आंसर कमेंट बॉक्स दे विच सेंड कर सकते हूँ next है अभूल फजल दी हत्या किसने किती सी हाँजी अभूल फजल दी हत्या किती सी वीर सिंग देव बुद्देला option number C is the right answer next है नूर जहां ने किस नू जाहां गिर्दा उत्तरादिकारी निज़ोक्त किता हाँजी नूर जहां जाहां गिर्दी पत्नी सी ते इना ने सहजार नो जाहां गिर्दा उत्तरादिकारी निज़ोक्त किता सी option number D is the right answer next है अंग्रेज जान दा पारतों दा मत्तब की सी हाँजी अंग्रेज पारतों की करना इसी बपार करन देले next है шेरसा सूरी दी मौत कित्ते होई हाँजी शेरसा सूरी दी मौत काल इंज़र दे किले दे विच होई सी option number C is the right answer next है मुगल काल मुद्रा दा नाम थै हाँजी मुगल काल दे विच जडी amorcy चल दी सी केडी चल दी सी रुपया Option number C is the right answer Next मुगल सेना परनाली अधारित सी Option A is the right answer Next कंदार के समे मुगल सामराज तो निकल गया Option B is the right answer गुरु तेग बहादर के साशिक दे काल विच सहीद किते गई गुरु तेग बहादर जीदी सहीदी औरंग जेव दे हुकमाते होई सी गुरु अर्जन देव जीदी सहीदी जडिके सिक्तरम दे विच पहली सहीदी सी जहां गिर्दे हुकमा दे विच लहार दे विच होई सी पर गुरु तेगबा अधर जीदी से हिदी औरंग जेव दे हुकमा दे दिल्ली विच चानरी चौक दे विच होई सी option D is the right answer next शेर सादा मकवरा कित्थे है हाँजी शेर सादा मकवरा सासा ग्राम दे विच आ option C is the right answer next हाँजी गोल गुम्बद केस वंश नाल्स बंदित है गोल गुम्बद आदिल शाही बंश दे नाल्स बंदित option A is the right answer next मुगल काल पार्त विच हाँजी मुगल काल पार्त दे विच गपड़ा उद योग एक मौक उद योग सी option A is the right answer next अबाव की सी हाँजी अबाव एक तोफा सी option अबाव ठीक है option अबाव भी आसकदा तो नो है ते अबाव भी आसकदा next हाँजी शेर सादे जमीन पर साशन दे बारे एक गल्त कथंद सो शेर सादे जमीन पर साशन दे बारे जिमीदारां दे नाल बंदोवाष्ट कार दितता सी option अबाव ए is the right answer next इलाही गाजदा परियोग केस दे लही हुंदा सी हाँजी इलाही गाजदा परियोगा जेडा जमीन नू मापंदे लही हुंदा सी option अबाव बी ए is the right answer है next है औरंग जेवदी उत्तर पश्मी सीमा नित्ती दा मुगलां ते की परवाब पिया हाँजी औरंग जेवदी उत्तर पश्मी जडी सीमा नित्ती सी और मुगलां ते परवाब किया कि मेरा अठ्या ने बे मिसाल सफलता मा प्रापत कर लिया सी option अबर डी ए is the right answer मेरा अठ्या दा जेडा पहला अफगाना नाल युद्ध होया सी नेक्स्ट है हेड लेखिया विच्छों कौन जीवनीकार सी हाँजी ना दे विच्छों जीवनीकार कौन सी गुल बदन बेगम option अबर डी जा राइट आंसर next है मुगल योगदा सब्तों योगलेखक किसनों मन्या गया option B is the right answer next है राणी दुरगावती किस नाल लड़ी option A is the right answer next है मन्सूर अते मनोहर किस दे दरवार विच्छ मौक चितरकार सी हाँजी मंसूर अतेम नोहर जाहां गीर्दे दरवार्दे विच प्रमोख चितरकार सी Option B is the right answer Next है योगव सेस्ट दा फार्सी अनु वाद किसने किता हाँजी योगव सेस्ट दा फार्सी अनु वाद किता किनानी किता ए किता दाराशि कोने Option D is the right answer Option D Next है तुस्खा ए दिलकुष्दा लेखक कौन सी हाँजी तुस्खा ए दिलकुष्दा लेखक सी कौन सीगा पीमस एन बुर्हान पुरी Option D is the right answer Next है चेर साने उपज लई डैंस जमीनी टेक्स निर्ता रित किता सी हाँजी शेर साने उपज दे लई तीज्जा हिस्सा जमीनी टेक्स निर्ता रित किता एक वटा त्यान Option B is the right answer है Next है हेठा लिख्या विच्चों के साशक दी मौत पौडियां तो डिग के होई सी हाँजी इना दे विच्चों पौडियां तो डिग के किना दी मौत होई सी गी ता पौडियां तो डिग के मौत होई सी जी हमाजू दी Option C is the right answer Next है ओ जमीन जेस ते लागपा गहर साल खेती हुन दी है Option C is the right answer Next है ओ जमीन जेस ते लागपा गहर साल खेती हुन दी है जेस ते लागपा गहर साल खेती हुन दी है Option C is the right answer Next है राणा सांगा सबंदित है Option D is the right answer Next है केस सिख गुरूनू आकपर ने 500 विग्ये जमीन जेती सी हांजी आकपर ने शिरी गुरू अमर्दास जी दी पुत्तरी दे नाम ते बीबीपा नीजी दे नाम ते लखवाई सीगी जमीन छी आकपर न साम ते अट आकशों मीता है कि गुरु रामदाज जी ठीक है इस दे ए मतलब के गुरु फिर गुरु रामदाज और बाकि ओप्शन थी वी डिपेंड करदा हो सक्था ओप्शन तो अनुई थे भी मतलब के मातामा दे नाम लिख के आजी ठीक है ता एस गल्द तुसी थोड़ा त्यान रखोंगे इंगलेंड दी राणी एलिजाबेथ पहला दा समकाली नी पार्ती राजा सी हांजी इंगलेंड दी राणी एलिजाबेथ वन इस दे समकाली न पार्ती राजा कौन सी अकबर Option No.A is the right answer Next रैं राजगुपता दे हेतले राजा वेच केस एक ने अकबर्धी प्रभु सता सविकार ने कितीशी पार्त वेच चार बाग साली दा पहला मकवरा कित्थे सी हांजी पार्त दे विचे चार बाग सेलीदा पहला मकवरा सिगा कित्थे सिगा हिमांजुदा मकवरा केडा मकवरा सी पहला चार बाग सेलीदा हिमांजुदा मकवरा नेक्स्ट है पार्त विचे पहला मुसलिम हमलावार कौन सी हांजी पार्त विचे पहला मुस्लिम हमलावासी मुहम्मद विन काशिम ओफ्शन C is the right answer एंपोर्टेंट बहुत ही ज्यादा एंपोर्टेंट MC की हुआ नेक्स्ट है पहाडी स्कूल, राजपूत स्कूल, मुगल स्कूल अते कांगडा स्कूल कलादियां वक्खो वक्रियां सेलियां केसनू दर सौंदे हन चितर कलाणू ओफ्शन B is the right answer हांजी नेक्स्ट है अयोधिया किस सहर हांजी अयोधिया स्तेत बाबरी मस्जिद निर्मान किसने करवाया सी अयोधिया शैर दे विच एक बाबरी मस्जिद जिसनू मीर बंकी ने बनाई आसी मीर बंकी ओफ्शन D is the right answer नेक्स्ट है जी हेट लिख्या विचो किसनू आधुनिक उर्दू शायरी दा जनमदाता किहा जांदा आधुनिक उर्दू सायरी दा जनमदाता बोल्ले जांदा वा इसनू बोल्ले जांदा बली दक्कनीनू ओफ्शन D is the right answer नेक्स्ट है जर दोजी कडाई डैश देया दी इन पर सिद्ध होई सी हाँजी जर दोजी कडाई जेडी ए अकबर देया दी इन पर सिद्ध होई सी ओफ्शन नमबर A is the right answer हाँजी एस दिन आल सारी आस दे वीडियो खत्म होंदिया ए वीडियो तो अनू केस तरह दी लगई किरपकर की कमेंट बॉक्स दे विच जरूर दास देना जेस तरह स्टूडेंट्स कमेंट कर देने किस अनू इंपोर्टन फैक्ट ना अधस से जान जादा उस तरह उन्ण अनू जा वीडियो वोरिंग लगदिया जा जादा लेंथी हो जान दिया उन्ण कुलिन टाइम नहीं होंदा ता उसे तरह उसे वेदे वेच में तो अड़ल ये वीडियो तियार कितिया उन्ट उसी जरूर दसना कि तो अनू ये वीडियो केस तरह नी लगई जे करतो अनू वीडियो चंगी लगियो वेता प्लीज वीडियो नूँ लाइक कते शियर करना नापूलना तानवाजी थैंक्स फॉर वाच्चेंग